तो चलिए शुरू करते हैं। इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं कल के दिन यानी कि 14 जुलाई 2022 के लिए चार BEST INTRADAY STOCKS के बारे में। मैं आपको यहां पर स्टॉप लॉस भी दूंगा, साथ ही साथ यहां पर आपको टारगेट प्राइस भी दूंगा। लेकिन इन्वेस्टमेंट करने के पहले आपको अपना खुद का डिसीजन ले लेना है, क्योंकि ये वीडियो सिर्फ आपके एजुकेशनल पर्पस के लिए है। तो चलिए सबसे पहले बात कर लेते हैं फर्स्ट शेयर के बारे में, जिसका नाम है सिप्ला लिमिटेड। वन आवर्स का कैंडल स्टिक चार्ट्स मैंने आपके सामने ओपन कर रखा है, जिसमें अगर आप देख पाएंगे तो सिप्ला के अंदर अब हमें एक बहुत ही शानदार ब्रेकआउट बनते हुए देखने को मिल रहा है। और इसी ब्रेकआउट के साथ में कल के दिन भी आपको इस शेयर्स के अंदर काफ़ी अच्छे लेवल्स देखने को मिल सकते हैं। तो सिप्ला के अंदर जो यहाँ पर आप देख पाएंगे कि आप यहाँ पर बाय नहीं करना है बल्कि सेल करके इस शेयर को चलना है। और यहाँ पर जो टारगेट दिए गए हैं वो सबसे पहला टारगेट रहेगा 941 का, देन सेकंड टारगेट रहेगा 937 का। स्टॉप लॉस आपको 951 का यहाँ पर लेकर चलना है। नेक्स्ट शेयर के बारे में बात कर लेते हैं, जिसका नाम है सन फार्मास्यूटिकल्स लिमिटेड। सन फार्मास्यूटिकल्स लिमिटेड के अंदर हमें काफ़ी अच्छी फ्रेश बाइंग आते हुए देखने को मिल रही है और इस शेयर्स के अंदर भी हमें एक फ्रेश ब्रेकआउट बनते हुए देखने को मिल रहा है, जिसके चलते कल के दिन इस शेयर के अंदर आपको बाय की रेटिंग लेकर चलना है। 865 पर आप यहां पर खरीदारी करते हुए चल सकते हैं और नेक्स्ट टारगेट आप यहां पर फर्स्ट 869 का और सेकंड टारगेट 874 का लेकर चल सकते हैं विथ स्टॉप लॉस 860 रुपीज़ का। तो यहां पर आप नज़र बनाए रख सकते हैं। बढ़ते हैं नेक्स्ट शेयर्स की तरफ, जिसका नाम है जेएसडब्ल्यू स्टील लिमिटेड। यहां पर भी अगर आप देखेंगे तो वन आवर्स के टाइम फ्रेम के ऊपर काफी बुलिश कैंडल्स आपको देखने को मिल रही है, जिसके चलते अगर ये शेयर 594 के अबव जाता है तब यहां पर आपको बाय करनी है और यहां पर टारगेट आपको 598 का फर्स्ट और सेकंड टारगेट 602 रुपीस का लेकर चलना है विथ स्टॉप लॉस 589। और अगर कल के दिन आपको इस शेयर्स के अंदर एक गैप डाउन ओपनिंग देखने को मिलती है तो यहां पर आपको इस शेयर्स को सेल करना है 580 पर और यहां पर टारगेट लेकर चलना है 576 का और सेकंड टारगेट आपको यहां पर लेकर चलना है 571 का। थोड़ी सी यहां पर मिस्टेक के कारण 671 का टारगेट आपको देखने को मिल रहा है, लेकिन वो 571 का है विथ स्टॉप लॉस 584। तो यहां पर बाय और सेल दोनों चीजें कल के दिन आपको जेएसडब्ल्यू स्टील के अंदर देखने को मिल सकती है। इसी के साथ में बात कर लेते हैं नेक्स्ट शेयर्स के बारे में, जिसका नाम है HDFC bank limited. यहां पर भी बाय और सेल दोनों के यहां पर लेवल्स मैंने आपको बता रखे हैं। HDFC bank की बात करें तो तेरह सौ पैंसठ रुपये तक अगर शेयर जाता है तो यहां पर आपको बाय करके चलना है और नेक्स्ट टारगेट यहां पर आपको तेरह सौ इकहत्तर रुपये का फर्स्ट और तेरह सौ इठहत्तर रुपये का सेकंड टारगेट लेकर चलना है विथ स्टॉप लॉस तेरह सौ उनसाठ रुपये। और अगर तेरह सौ इक्यावन रुपये से गैप डाउन यहां पर होता है तो आपको यहां पर शेयर को सेल करना है और फर्स्ट टारगेट आपको तेरह सौ छियालीस रुपए का लेकर चलना है और दूसरा टारगेट आपको तेरह सौ चालीस रुपए का लेकर चलना है विथ स्टॉप लॉस तेरह सौ रुपये। तो ये चार स्टॉक्स जो कि बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर कल के दिन आपको कर सकते हैं और इंट्राडे में काफ़ी अच्छा प्रॉफिट बनाकर दे सकते हैं। तो यदि आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अनदर किसी इंपॉर्टेंट अपडेट के साथ, तब तक के लिए स्टे कनेक्टेड, स्टे अपडेटेड। साथ ही साथ Telegram Channel को ज्वाइन करना मत भूलिएगा, क्योंकि वहीं से आपको मार्केट की रियल टाइम इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करी जा रही है। Thank you for watching, have a nice day.